बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। आज हम जमात दोम की Islamiat पढ़ेंगे। सफ़ा नंबर चौबीस, सबक नंबर नौ, उन्वान है Allah Taalah k Paighambar। Paighambar बच्चों वो होते हैं जो Allah Taalah का पैगाम इंसानों तक पहुंचाते हैं। आए इसकी पढ़ाई करते हैं। Allah Taalah ने इंसानों की रहनुमाई के लिए तकरीबन एक लाख चौबीस हज़ार Paighambar भेजे। Paighambar Allah Taalah के पसंदीदा बंदे थे। पैगम्बरों ने लोगों को Allah Taalah की रज़ा हासिल करने का तरीक़ा बताया। तमाम पैगम्बरों ने लोगों को ये खुशखबरी दी कि अगर वो Allah Taalah के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे तो कामयाब हो जाएंगे। बच्चों, Allah Taalah ने इंसानों की रहनुमाई के लिए कितने Paighambar भेजे? एक लाख चौबीस हज़ार। और Paighambar जो हैं वो Allah Taalah के ख़ास बंदे होते हैं। पैगम्बरों ने लोगों को Allah Taalah की रज़ा, Allah Taalah की खुशी हासिल करने का तरीक़ा बताया। और पैगम्बरों ने लोगों को खुशखबरी दी कि वो Allah Taalah के अहकामात यानी कि Allah Taalah के हुक्म को अगर मानेंगे तो वो ज़िंदगी में कामयाब होंगे। पैराग्राफ नंबर एक है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया में सबसे पहले इंसान और पहले Paighambar थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कद नब्बे फुट था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को Allah Taalah ने औलाद की नेमत से भी नवाजा। सब इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को ये सबक दिया कि वो एक अल्लाह की इबादत करें। बच्चों, हज़रत आदम जो हैं वो सबसे पहले Paighambar थे। हम सब हज़रत आदम की औलाद हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कद नब्बे फीट था। पैराग्राफ नंबर दो है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम Allah Taalah के वो Paighambar थे जिन्होंने तकरीबन नौ सौ पचास साल तक लोगों को Allah Taalah की तरफ बुलाया। इनकी तबलीग से करीबन तिरासी अफराद मुसलमान हुए, जबकि बाकी तमाम अफराद ने नाफरमानी की। हज़रत नूह ने Allah Taalah के हुक्म के मुताबिक एक बहुत बड़ी कश्ती तैयार की। Allah Taalah ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो अपने साथियों को कश्ती में सवार कर लें। इसके बाद Allah Taalah ने तमाम ज़मीन में पानी का सैलाब भेज दिया। तमाम नाफरमान डूब गए और फरमाबरदार कश्ती में सवार होकर बच गए। बच्चों, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम नौ सौ पचास साल लोगों को इस्लाम की दावत देते रहे। उस दौरान तिरासी अफराद जो हैं वो मुसलमान हुए और बाकी तमाम लोगों ने नाफरमानी की। तो Allah Taalah ने उन्हें हुक्म दिया कि वो एक कश्ती तैयार करें। उन्होंने एक अल्लाह के हुक्म से एक कश्ती तैयार की। Allah Taalah ने उन्हें कहा कि जो लोग मुसलमान हो गए उनको अपने साथ कश्ती में सवार कर लें।
इसके बाद Allah Taala ने उस, उन लोगों पर, नाफरमान लोगों पर अपना अज़ाब नाज़िल किया और सैलाब से वो तमाम नाफरमान लोग डूब गए और जो फर्मा बरदार थे वो कश्ती में सवार होकर बच गए। पैराग्राफ नंबर तीन है।
हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर आसमानी किताब नाज़िल की गई जिसका नाम ज़बूर था, जिसका नाम ज़बूर था। Allah Taala ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को इतनी खूबसूरत और मीठी आवाज़ अता की थी कि जब आप अलैहिस्सलाम ज़बूर की तिलावत फ़रमाते तो परिंदे आप अलैहिस्सलाम की आवाज़ सुनने के लिए जमा हो जाते। Allah Taala ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को ये मुआजिज़ा भी अता किया कि आप अलैहिस्सलाम जब लोहे को पकड़ते तो वो मोम की तरह नरम हो जाता। लोहे से आप अलैहिस्सलाम ज़िरा तैयार करते और फ़रोख्त कर देते। इस तरह आप अलैहिस्सलाम शाही ख़जाने से पैसे लेने की बजाय मेहनत से रोज़ी कमाते थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने भी लोगों को एक अल्लाह की इबादत करने की तलकीन की।
बच्चों, चार आसमानी किताबें हैं जिनमें से ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल की गई थी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की इतनी मीठी आवाज़ थी कि जब वो ज़बूर की तिलावत फरमाते थे तो परिंदे भी उनकी आवाज़ सुनने के लिए इकट्ठे हो जाते थे। और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को ये मुआजिज़ा अता किया गया था कि वो लोहे को पकड़ते तो वो नरम हो जाता। और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम मेहनत करके कमाते थे, यानी कि लोहे से तैयार करते थे और वो बेचते थे।
ज़ीरा।
उन्होंने कभी शाही ख़जाने से पैसे नहीं लिए थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने भी लोगों को Allah Taala की इबादत का दर्स दिया। बच्चों, सफ़ा नंबर है पच्चीस, पैराग्राफ नंबर है चार। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम Allah Taala के Paighambar थे। आप अलैहिस्सलाम इराक़ में पैदा हुए। इन दिनों लोग बुतों की पूजा करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने लोगों को कहा कि वो सिर्फ़ Allah Taala की इबादत करें और बुतों की पूजा तर्क कर दें। लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ हो गए। लोगों ने बड़े हिस्से पर आग जलाई और इसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को फेंक दिया, लेकिन Allah Taala ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलने से महफूज रखा। Allah Taala ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह का लक़ब अता किया, जिसका मतलब है Allah Taala का दोस्त। जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम Allah Taala के Paighambar थे, क्योंकि इस्लाम से पहले लोग बुतों की पूजा किया करते थे, तो हज़रत इब्राहीम ने लोगों को मना किया कि वो बुतों की पूजा ना करें, बुतों की पूजा तर्क कर दें, बुतों की पूजा करना छोड़ दें, तर्क कर दें, छोड़ दें और सिर्फ Allah Taala की इबादत करें। तो लोगों ने उन लोग जो थे वो उनके ख़िलाफ़ हो गए थे। उन्होंने बहुत बड़ी जगह पे आग जलाई और उसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाल दिया। लेकिन क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम Allah Taala के Paighambar और ख़ास बंदे थे, तो Allah Taala ने उनको जलने से महफूज रखा।
हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह का लक़ब दिया गया, जिसका मतलब है Allah Taala का दोस्त।
पैराग्राफ नंबर पाँच, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र में पैदा हुए, वो Allah Taala के Paighambar थे। इन दिनों मिस्र में फ़िरौन हुकूमत करता था। फ़िरौन लोगों को कहता था कि वो इसे खुदा माने और इसके आगे झुकें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने लोगों से कहा कि वो सिर्फ़ Allah Taala की इबादत करें और इसी के सामने सर झुकाएं। फ़िरौन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ हो गया और
और आप अलैहिस्सलाम को मारने के दर पे हो गया।
बच्चों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो थे वो मिस्र में पैदा हुए थे और वो भी Allah Taala के Paighambar यानी कि ख़ास बंदे थे। क्योंकि वो मिस्र में पैदा हुए तो मिस्र का जो हुक्मरान था, बादशाह था, वो फ़िरौन था। और फ़िरौन जो है वो लोगों को कहता था कि वो फ़िरौन को खुदा माने, जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने लोगों को Allah Taala की इबादत का दर्स दिया और उसी के सामने झुकने का कहा। फ़िरौन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ हो गया तो वो को मारने के इरादा करने लगा।
आप अलैहिस्सलाम
आगे है, आखिर Allah Taala ने फ़िरौन को इसके लश्कर के साथ समुद्र में गर्क कर दिया, जबकि Allah Taala ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इनके साथियों को उसी जगह से बाहिफाजत
पर गुजार दिया।
हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को Allah Taala ने कलीमुल्लाह का लक़ब अता किया। कलीमुल्लाह का मतलब है Allah Taala से गुफ्तगू करने वाला। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को आसमानी किताब तौरात भी अता की गई। जो चार आसमानी किताबों में से एक आसमानी किताब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुई, जिसका नाम है तौरात। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह, कलाम, बात करने वाला, गुफ्तगू करने वाला लक़ब दिया गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर जाकर Allah Taala से हम कलाम होते थे।
इरशाद बारी ताला है और फिर हमने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अपनी लाठी को दरिया पर मारें, चुनांचे लाठी मारते ही दरिया फट गया और हर हिस्सा इतना बड़ा था जैसे कि बड़ा पहाड़।
फ़िरौन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मारना चाहता था, लेकिन Allah Taala ने फ़िरौन और उसके पूरे लश्कर को
दरिया में गर्क कर दिया।
और हज़रत मूसा और उनके साथियों को महफूज रखा। पैराग्राफ नंबर है छः, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम Allah Taala के Paighambar थे। Allah Taala ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ऐसी खूबियाँ अता की थीं कि वो फूंक मारकर मिट्टी के परिंदे में जान डाल देते और वो उड़ने लगता। वो मरीज़ों को हाथ लगाकर सेहतयाब कर देते और मुर्दों को ज़िंदा भी कर देते थे। Allah Taala ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानी किताब इंजील अता की। Allah Taala ने उन्हें रूह अल्लाह का लक़ब अता किया। बच्चों, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम Allah Taala के ख़ास बंदे थे और उनमें बेशुमार खूबियाँ पाई जाती थीं। वो फूंक मारकर मिट्टी के परिंदे में जान डाल देते थे और वो उड़ने लग जाता था। उनके हाथ में शिफा भी थी, वो मरीज़ों को हाथ लगाते तो वो सेहतयाब हो जाते, मुर्दों को ज़िंदा कर देते थे।
आसमानी किताब उन पर इंजील अता की गई। Allah Taalah ने उन्हें रूह अल्लाह, रूह डालने वाला, रूह अल्लाह मतलब रूह डालने वाला लक़ब अता किया। सफ़ा नंबर है छब्बीस। बच्चों आप मश्क कर लेते हैं। सवाल नंबर एक है, दिए गए अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर करें। आदम अलैहिस्सलाम, बंदे, रहनुमाई, कश्ती, नव्वे। अलिफ है, Allah Taalah ने इंसानियत की डैश के लिए बहुत से Paighambar भेजे, इंसानियत की रहनुमाई के लिए। बे है, Paighambar Allah Taalah के पसंदीदा डैश थे, बंदे थे। जीम है, पहले Paighambar का नाम हज़रत डैश था, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम था। दाल है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कद डैश फुट था, नब्बे फुट था। हे है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने Allah Taalah के हुक्म के मुताबिक एक बड़ी डैश तैयार की, एक बड़ी कश्ती तैयार की। सवाल नंबर दो है, मुंदरजा ज़ैल सवालों के जवाबात दें। अलिफ है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहाँ पैदा हुए? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इराक़ में पैदा हुए। बे है, मिस्र के बादशाह का नाम क्या था? मिस्र के बादशाह का नाम फ़िरौन था। जीम है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तबलीग से कितने लोग मुसलमान हुए? जवाब है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तबलीग से तिरासी लोग मुसलमान हुए। दाल है, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को क्या मुआजिज़ा अता किया गया? जवाब है, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को ये मुआजिज़ा अता किया गया कि जब लोहे को पकड़ते तो वो मोम की तरह नरम हो जाता। हे है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहाँ फेंका गया? जवाब है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका गया। सवाल नंबर तीन है, कालम अलिफ को कालम बे से मिलाएं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को आसमानी किताब ज़बूर दी गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को आसमानी किताब तौरात दी गई। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानी किताब इंजील दी गई। खलीलुल्लाह का लक़ब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दिया गया। कलीमुल्लाह का लक़ब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दिया गया। बच्चों सफ़ा नंबर है सताईस, सवाल नंबर है चार, दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाएं। अलिफ है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहाँ पैदा हुए? इराक़, मिस्र, फल, फ़लस्तीन, मिस्र। बे है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लोगों ने कहाँ फेंक दिया? आग में, दरिया में, नहर में। आग में। जी में खलीलुल्लाह का मतलब क्या है? रसूल का दोस्त, फरिश्तों का दोस्त, Allah Taalah का दोस्त। Allah Taalah का दोस्त। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तबलीग से कितने लोग मुसलमान हुए? सत्तर, तिरासी या सौ? तिरासी। हे है, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम लोहे से क्या चीज़ तैयार करते थे? बंदूक, खंजर,
ज़ीरा, ज़ीरा।
वाव है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने Allah Taalah के हुक्म के मुताबिक क्या चीज़ बनाई? कश्ती, कुर्सी, मेज़, कश्ती।
से है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में लोग किस चीज़ की पूजा करते थे? आग की, बुतों की, पहाड़ों की, बुतों की। हे है रूह अल्लाह किस नबी का लक़ब था? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। रूह अल्लाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का लक़ब था।
बच्चों, आपने इस सबक की पढ़ाई करनी है और इसकी मश्क को अपनी कॉपी पर लिखना है। अपना और दूसरों का ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।